नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आजिशी शर्मा आज तक 24 नियूज में आपका स्वागत है आए रुख करते हैं आज की ताज़क खबरों की ओर कोलकाता में 31 वर्षिय महिला डॉक्टर के साथ हुई बरबरता के विरोध में कैंडल मार्च संजीर सक्सेना के नेत्रित्व में मात्र भूमी सेवा संगथन द्वारा कोलकाता की महिला डॉक्टर के साथ हुई बरबरता के विरोध में कैंडल मार्च एवं डॉक्टर्स के सम्मान में सभा का आयोजन आपको बता दे कि 8-9 अगस्ट को कोलकाता के आरजी कर अस्पताल के सेमिनार हॉल में एक महिला डॉक्टर के साथ हैवानियत हुई थी सरकारी आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ड्यूटी पर तैनात 31 वर्षिय पोस्ट मार्च और श्रधान जली सभा में भारी स अंख्या में स्वयम से वी कार्य करता युवा चात्र चात्राओं एवं महिलाओं ने भाग लिया इस आयोजन का उद्देश्य कुलकाता में 31 वर्षिय ट्रेनी डॉक्टर के साथ धटक बरबरता के खिलाफ शोक और अक्रोश व्यक्त करना था कार्य क्रम में मुख्य अतिथी के रूप में उपस्थित इंजिनियर संजीव सक्सेना ने मीडिया को दिये बयान में कहा कि हम इस भयानक घटना की कड़ी निंदा करते हैं और चाहते हैं कि समाज में ऐसी घटनाओं पर पूरी तरह से अंकुष लगे हमने देखा है कि कोवीड की समय किस तरह डॉक्टर्स ने अपने जान पर खेल कर जिन पर लिखा था डॉक्टर धर्ती पर भगवान का रूप हैं डॉक्टरों की साथ सम्मान जनक व्यवहार करें नशी को कहे ना नारी का सम्मान करो कुछ पल का नशा सारी उम्र की सजा राजधानी भोपाल से मोहिन खान की रिपोर्ट बड़े राजा महाराजा हुए भगवान हुए उन्होंने भी विजय प्राप्त करने के लिए शक्तितत्व का पूजन किया इस्तितत्व को यदि आप पूजन नहीं करोगे सम्मान नहीं करोगे तो देशगर्त में चला जाएगा और नशे को बंद करना हो सब्सक्राइब करने में उनको डर लगे उनको भय हो उनके अपनी जान कवाए और नशे में भी डर जाएं कि अगर हम यह करेंगे तो हमारी हमारे साथ बहुत भीवस घटना घटेगी ऐसा कानून बनना चाहिए बिल्कुल करेंगे और हम लोग नशे के खिलाब यह चलाएंगे मात्रभूमी सेवा संग्ठन का कैंपियन होगा नशे को कहें ना नहीं यह उसके लिए हम उनके लिए नियाय के लिए हम लोग आज यहां पर केंडल मार्च कर रहे हैं उनकी उनके लिए स्रद्धांजली के लिए हम लोग केंडल मार्च कर रहे हैं साथ ही नशे को बंद करना चाहिए नशे पर मॉनिटरिंग होनी चाहिए क्योंकि नशे करने के बाद उस व्यक्ति के अंदर आक्ष्यस प्रवेस कर जाता है 95% घटनाएं 75% सोरी जो घटनाएं हो रही है वह उन व्यक्ति द्वारा क कैम्पेंच चुरू कर रहे हैं और यह महिलाओं के और लड़कियों के जिस तरीके से असुरक्षा की भावना पहल रही है यह गलत है आज देश यह वो देश है जहां पर रानियों ने राज किया जहां पर बेटों को माता के नाम से जाना जाता है ऐसे में यदि किसी बागिता से यह देश नहीं बढ़ सकता हम घोर विरोध करते हैं ऐसी घटनाओं का उस हमारी बहन अभया को हम अश्रुपूर्ण सद्धांजली देते हैं डॉक्टर्स का समर्थन करते हैं और हम निवेदन करते हैं कि जहां जहां आपके कभी किसी पर्चित या परिवार ज जान का जोके मुठाकर भी साथ दिया था हम लोग ईश्र को एकुलेंट डॉक्टर्स को एकुलेंट गॉड मानते हैं और महिलाओं के साथ किसी भी वर्की ये अत्याचार ये दरिंदगी ये घोर आपत्ती जनक है इसका हम विरोध करते हैं उनको फासी पर लटकाना ये उसके पीछे क्या वज़ा है कितनी बड़ी साजिश है वो सामने आना है